आप सब केसे हैं आज हम आपको दिखाएंगे हमारे घर का पिछे तरब का जो बगिचा है उधर का कुछ नजारे और उधर हम क्या-क्या लगा है उसका थोड़ा नजारा दिखाएंगे और कुछ पेड़ पोदे बगेरा लगाएंगे उसका भी कुछ नजारा आपको इस आइक करना मत भूले तो चलिए चलते हैं और आपको विकाते हैं आप अरीजाँ, ऑाउ करे पकला है उसका घर लोगना यजाँ जाएंगे जाएंगे यदया करदे, बगिरे के अताफ़र सभाइंगे, कर रहहा भाभाएंगे उसकी सारे ठापद है नजा टो तो आपको नेकिवेड़ा, को उसके एम हागशे बगाते हैं टिशाट नजाएंगे हां तो फ्रेंट्स लोग आप देख रहे होंगे मैं एक पोदा लगा यह फूल का पोदा है दोस्तों यह फूल जब दियो दिपावाली आता है उस वक इसका जरूरत बहुत ही पड़ता है तो यह हम अपने हमारे बगीचा में लगा रहे हैं जो दिपावाली में काफी काम देगा तो फ्रेंट्स लोग यह तो बारिस के दिनों में बहुत सर पेड हमारे जान के लिए हमारे सांस के लिए भी वह उक्सिजन देता है आप सभी को पता ही होगा तो हर किसी का जान बहुत ही अन्मोल है दोस्तों तो हम लोग जैसे हमारा जान को जितना इंपोडान देते हैं आप कितना देते होंगे यह तो मालूम नहीं लेकिन हर किसी का जान ब्हुत अमौल में उसका ध्यान हम जितना रखेंगे हम उतना ऑक्सिजन बगद मिलेगा तो है जान है तो जहन है थो ठूझ बहुत अन्मौल निकान है अगर कुछ जमीन बगद लिएगा तो यह हमारे जो बगीचा है वहां का कुछ नजा रहे दोस्तो यह हल्दी का पोध है है दोस्तो लगाये हैं ठोड़ा और और यह देखिए केला का है और उधरनिवू का है भौषार पेक यह यह देखिए क्या है आप हमें क॒ंटमेश्ग बताएगा तो यह हमारे तरकारी बनाने के लिए काम आएगा तो ये भी हम लगाएं दोस्तों और भी किना आपको नेक्स वीडियो में आपके साथ बहुत कुछ आपको दिखाएंगे तो ये ये भी एक फोदा है बहुत सार है दोस्तों ये ने फल तो नहीं हुआ है इसका तो इस वीडियो में दोस्तों यहीं तक आपके साथ फिर से मुलाकात होगी तब तके लिए थैंक्स पॉर वाचिंग इस वीडियो और अगर आप हमारे स्ट्राइब में नहीं है तो प्लीज सब्सक्राइब करना मत बुले तो के बाए जैहिं वंदे मातरव हुआ हुआ है